इनका नाम रवीश कुमार है और ये हमारे गांव के बगल के बगल के गांव के रहने वाले हैं। और आज हम अपने गांव आ रहे थे, अपने घर आ रहे थे बहुत दिन बाद। तो हम ऑटो से आ रहे थे, उसके बाद वहाँ रुक गए। उसके बाद हम अपने घर के छोटे भाई को फ़ोन किए, आने की गाड़ी लेके आ रहा था, लेकिन रास्ते में ये मिल गए मुझे, वहाँ पर खड़ा देख देखे तो आए और रुके। इनका नाम रवीश कुमार है और ये हमारे बगल के ही गांव के रहने वाले हैं। पहले ये शिक्षक थे, पेशे से शिक्षक थे, पहले बच्चों को पढ़ाते थे, थोड़ा और करीब ला। लेकिन अब क्या है कि ये पढ़ाना बंद कर दिए हैं। अब ये जो है एसी, फ्रिज, कूलर और वॉशिंग मशीन, अभी ठंड के मौसम आ रहा है तो गीजर बनाने का काम करते हैं और पढ़ाना छोड़ दिए हैं।
Washing geyser geyser.
पढ़ाना इसलिए छोड़ दिए हैं क्योंकि जिस बच्चे को पढ़ाते थे उसके गार्जियन इनको पैसा नहीं देते थे, है ना, इसलिए पढ़ाते नहीं हैं। लेकिन अब ये अपना नया काम चालू किए हैं। ये इनका इलेक्ट्रिक बाइक है, इसी से आ रहे थे और मदद किए। ऐसे होना चाहिए भावना। ये मुझे पहचाने नहीं, हम ऐसे थे पीछे से, पहचाने नहीं, लेकिन फिर भी ये मुझे रोक करके बोले कहाँ तक जाना है और बैठा करके ले करके आए। तो ऐसे ही होना चाहिए। अभी आप बताइए कि आप क्या क्या बनाते हैं। सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो छोड़े। आ, हाँ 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 फ्रिज।
AC washing machine गीजर चिमनी कूलर फ्रिज.
पटना के कोई भी एरिया में होगा बना देंगे आप जाके।
हाँ कोई भी एरिया में।
पटना, अगर पटना से आप हैं या पटना के आसपास से हैं, अगर आप दानापुर के भी आसपास से हैं, ये जितने भी मसौढ़ी, बिहटा, दुल्हिन बाजार, विक्रम पाली, ये सारे जगह से आप हैं तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं और इनसे आप होम सर्विस ले सकते हैं।
आप बेटा भी हो। हाँ हाँ हाँ।
क्या नंबर होगा आपका? आप नंबर बत...
Eight five eight five seven nine nine two five six eight three.
बोलिए बोलिए। हाँ हाँ, इनके नंबर पर आप संपर्क करके इनको बुला सकते हैं, आपके घर पर जाके बना देंगे। तो ये आ, मुझे यहाँ तक पहुँचाएं और फिर उसके बाद यहाँ से हम अपने गांव जाएंगे, अपने घर जाएंगे। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही इनका, मैं ये सिर्फ हमको ही नहीं, ये बता रहे थे कि कोई भी मिल जाता है हमको बैठा लेते हैं उनको, जो लगता है कि वो पैदल जा रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा काम है और बहुत बहुत खुशी हो रहा है मुझे ये जान करके कि आप आ, ऐसे लोगों को मदद भी करते हैं। तो मदद करना चाहिए चाहे जैसे भी हो। आज मुझे मदद किए और मुझे लगा कि आ, इनके बारे में आप लोग को बताना चाहिए। तो आप लोग अगर जो भी आपकी ज़रूरत हो, लगता है कि इनकी ज़रूरत आपकी है, तो आप इनको याद कर सकते हैं, इनके नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। जय हिंद।